अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खुश होंगे और मज़े में होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही झटपट सी और बहुत ही हेल्दी सी एक सैलेड। मैंने सैलेड खानी थी और घर में जो कुछ अवेलेबल था मैंने कहा उससे एक हेल्दी सी सैलेड बनाई जाए, तो मैंने सैलेड बनाई है, तो सोचा आप लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करती हूँ इसको। तो आ जाइए जी, मैं आपको बताती हूँ इसमें मैंने क्या क्या इस्तेमाल किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हैं सारे इंग्रेडिएंट्स जो मैंने इस्तेमाल किए हैं। मैंने लिए दो अदद टमाटर, तीन मैंने गाजरें ली हैं, दो बड़े अदद खीरे हैं, दो अदद सेब लिए हैं, थोड़ी सी मैं बंद गोभी इस्तेमाल करूँगी और थोड़ा सा ऑरेंज जूस। ये मैंने ले ली है चिकन, ये 200 ग्राम चिकन है। थोड़े से मेरे पास नट्स थे, काजू और बादाम, तो मैंने वो ले लिए हैं। और यहाँ पे है कॉटेज चीज़ और मशरूम, और साथ में मैंने लिए हैं बॉइल्ड कॉर्न। अब मैं चिकन को मैरिनेट करूँगी नमक और काली मिर्चों से। तो चलिए चिकन मैरिनेट करते हैं। ये बस मैंने सिंपली चिकन में थोड़ा सा नमक डाल दिया है और थोड़ी सी काली मिर्चें, वन फोर टी स्पून होगा नमक भी और काली मिर्चें भी, और उसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और तकरीबन 20 मिनट के बाद मैं इसको फ्राई कर लूँगी। पैन में मैंने वन टेबल स्पून ऑयल लिया है, इसमें मैंने ये डाल दी है चिकन और इसको मैं थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी अच्छी तरह से। इतना फ्राई करूँगी कि चिकन अच्छे से गल जाए। तकरीबन हमें फाइव टू टेन मिनट्स लगेंगे। और ये टेन मिनट्स के बाद चिकन हमारी अच्छे से गल गई है। इसी में मैं डाल दूँगी कॉटेज चीज़ और अब साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें मशरूम्स। मशरूम को मैंने छोटे पीसेस में कर लिया है। ये फ्राई करने से चीज़ और मशरूम का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। इनको फ्राई करके और फिर हम सैलेड की तरफ चलते हैं। चलें जी, अब सैलेड की तरफ चलते हैं। ये सारी मैंने वेजिटेबल्स और एप्पल वगैरह जो थे वो सारे मैंने काट लिए हैं बड़े बड़े पीसेस में। ये देख लें जी, ये मोटे मोटे थोड़े पीसेस ले लिए हैं ताकि ये नज़र भी आए, खूबसूरत लगेंगे और उनको खाने में भी मज़ा आएगा। ये मेरे पास थोड़े से मटर थे, ये भी मैंने बॉईल कर लिए हैं, ये मैंने इसमें डाल दिए सैलेड में ही। साथ ही अब इसमें मैं ये बॉयल कॉर्न डाल देती हूँ और इसके साथ ही इसमें डाल देंगे ये चिकन और मशरूम्स और कॉटेज चीज़ जो हमने फ्राई करी थी। और अब इसमें जाएंगे नट्स। ये देखिए, नट्स को भी मैंने छोटा छोटा काट लिया है।
दो दो पीसेस में कर लिया बादाम और काजू को। आपके पास अखरोट हो या जो भी नट्स आपके घर में मौजूद हों, आप वो इसमें डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो चीज़ें मेरे पास मौजूद थी, मैंने उनसे एक सैलड बनाई है और ये ध्यान रखा है कि थोड़ी हेल्दी हो। तो आप लोगों के पास ब्रोकली हो, बेबी कॉर्न हो, सैलड लीव्स हो, आप कुछ भी इसमें डाल सकते हैं। और अब ये मैं इसकी ड्रेसिंग तैयार करने लगी हूँ। ये है मेरे पास ऑरेंज जूस, इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा सॉल्ट, तकरीबन वन फोर्थ टी स्पून सॉल्ट है। और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें डाली है क्रश्ड रेड चिल्ली यानी लाल मिर्ची कुटी भी। मुझे थोड़ी सी सीजनिंग जो है सैलेड की स्पाइसी अच्छी लगती है, आप लोग कम भी कर सकते हैं। ये थोड़ा सा ऑलिव ऑयल है तकरीबन वन टीस्पून और ये मैंने भी इसमें डाल दिया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके और अब ये मैं सैलेड के ऊपर सारी ड्रेसिंग इसकी डाल दूँगी। और अब ये ड्रेसिंग सारी मैं सैलेड में डाल लूँगी और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। आप लोग बच्चों के लिए इसमें मायनीज़ या क्रीम वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन फिर ये इतना हेल्दी नहीं रहेगा, तो इसलिए मैंने इसमें क्रीम या मायनीज़ नहीं शामिल करी है। और ये वैसे ही बहुत मज़ेदार है। चलें जी, इसको मैं सर्व करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये बहुत ही मज़ेदार सा, बहुत ही कलरफुल सा सैलेड बन गया है। और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, सारी चीज़ें इसमें ऐसी हैं जो हेल्थ के लिए बहुत अच्छी हैं। ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा बना है। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।